Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो दोस्तों अभी हम यहाँ पे कर रहे हैं एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का क्वेश्चन नंबर 17 बच्चों आपके सामने है। देखिए ये एक वर्ड प्रॉब्लम है और maxima minima में आपको वर्ड प्रॉब्लम आपके एग्जाम में आनी ही आनी है, ठीक है ना। बिना वर्ड प्रॉब्लम के आपका पेपर डिजाइन नहीं होता है। तो आइए क्या कह रही है ये वर्ड प्रॉब्लम समझने की कोशिश करते हैं हम लोग। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, a square piece of tin side 18 centimetre, मतलब आपके पास एक स्क्वायर एक शीट है और एक स्क्वायर एक शीट है तो मतलब all sides are equal 18 18 18, made into a box without top, जिसके ऐसा बॉक्स बनाना है जिसके ऊपर का पार्ट नहीं है, मतलब ढक्कन नहीं है। By cutting a square from each corner and folding, folding up the flaps from, uh, to form the box. तो करना क्या है बच्चों आपको कि ये आपके पास में एक स्क्वायर शीट है, ये आपने एक स्क्वायर शीट ले ली है। अब एक स्क्वायर शीट को आपको इस ये बॉक्स बनाना है, तो आप ये यहाँ से कुछ लेंथ काटी, यहाँ से कुछ लेंथ काटी और यहाँ से कुछ लेंथ काटी और यहाँ से कुछ लेंथ काटी। जब ये लेंथ आप काट देंगे तो क्या हो जाएगा, ये पार्ट यहाँ से अलग हो जाएँगे और आप इन पार्ट को बड़े आराम से फोल्ड करके उठा सकते हैं। आप ये एक एक्टिविटी भी कर सकते हैं, क्योंकि अब यहाँ से ये एक इस तरीके का दिखाई देगा आपको। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कुछ इस तरीके का। बोलिए Sanchari, दिखा आपको? तो इस तरीके की चीज है। तो आप क्या करेंगे, इसको ऊपर की तरफ उठा देंगे तो ये आपका क्या बन जाएगा, बॉक्स बन जाएगा। बोलिए यस कि नो? हाँ, तो ये चीज आपको फोल्ड कर देना है ऊपर की तरफ, तो ये आपका बॉक्स बन जाएगा। तो मान लीजिए आपने यहाँ से एक्स लेंथ ये काटी, एक्स लेंथ ये काटी, एक्स ये काटी, एक्स ये काटी, एक्स ये काटी है, एक्स ये काटी है, एक्स ये काटी, एक्स ये काटी। तो जब आप इसको लिफ्ट करेंगे तो हाइट कितनी बन जाएगी, क्योंकि ये एक्स ही था कटा हुआ पोर्शन। तो जब आप इसको लिफ्ट करेंगे तो जो बॉक्स बनेगा उसकी जो हाइट निकलेगी बेटा वो एक्स निकलेगी। समझ रहे हैं आप कि नहीं समझ रहे हैं? हाँ, जो आपका बॉक्स बनेगा उसकी हाइट एक्स बनेगी। अब लेंथ ऑफ ब्रेड्थ की बात कर लेते हैं, तो स्क्वायर शीट है, कितना है, 18 है, तो 18 में एक्स इधर चला गया, एक्स, एक्स इधर चला गया, तो ये कितनी बच गई रिमेनिंग, 18 माइनस टू एक्स, और यहाँ भी कितनी बन गई? 18 माइनस टू एक्स क्लियर तो लेंथ भी देखी जाए इस बॉक्स की, जो आपके सामने मैंने एक बनाया है तो इसकी लेंथ कितनी बनेगी? 18 माइनस टू एक्स और ब्रेड्थ भी कितनी बनेगी? 18 माइनस टू एक्स बोलिए बेटा क्लियर है कि नहीं क्लियर और इसकी जो हाइट बनेगी, वो बनेगी एक्स एक्स इस तरीके से आपका ये खुला हुआ बॉक्स जो कि बोला है क्वेश्चन में, ये आपका बॉक्स बन के सामने आ चुका है। अब आगे क्या कह रहा है? What should be the side of the square to be cut off? Show that the volume of the box is maximum possible. Okay. मतलब कह रहा है कि बताइए x कितने लेंथ का कटना चाहिए कि जो बॉक्स का वॉल्यूम बने वो क्या बने? मैक्सिमम बने। ओके तो जो हमारे पास गिवन सिचुएशन है उसके हिसाब से सबसे पहले हम क्या निकालते हैं? वॉल्यूम निकालते हैं। ओके तो इस गिवन सिचुएशन में हमारे पास में वॉल्यूम ऑफ़ द बॉक्स जो आपके पास बॉक्स है उसका वॉल्यूम कितना होगा? देखिए ओपन बॉक्स है length into breadth into height. Clear कि नॉट क्लियर बेटा? तो लेंथ है 18 माइनस टू एक्स, यही थी ना, क्योंकि टोटल लेंथ 18 थी, बिल्कुल सही। तो लेंथ है 18 माइनस टू एक्स, ब्रेड्थ कितनी है बेटा? ये भी है मेरे पास 18 माइनस टू एक्स, और हाइट कितनी है? एक्स है। ओके, सो ये मेरे पास आ गया 18 माइनस टू एक्स का स्क्वायर इंटू एक्स, मतलब जो मेरे पास वॉल्यूम जनरेट हुआ वो that is equal to x into eighteen minus two x का होल स्क्वायर। क्लियर बेटा? You can give it equation number one. अब आप देखिए क्वेश्चन में आपको क्या कह रहा है, किसको मैक्सिमाइज करना है? वॉल्यूम को। मतलब आपको वॉल्यूम पर maxima minima लगाना है, मतलब dv by D x आपको लाना है, क्योंकि वेरिएबल यहाँ पे x है और वॉल्यूम को मैक्सिमाइज करना है। तो चलिए करते हैं, एक बार इसका डिफरेंशिएट करते हैं, dv by D x निकालते हैं। तो फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड का डिफरेंशिएशन बेटा डायरेक्ट कर रहा हूँ, two into eighteen minus two x, और फिर एटीन का हो जाएगा जीरो और माइनस टू एक्स का minus two, first into second का differentiation plus second function eighteen minus two x का होल स्क्वायर इंटू फर्स्ट का डिफरेंशिएशन वन। क्लियर बेटा? So it is minus four x, two two ज़ा minus four, minus four x eighteen minus two x, and यहाँ पे plus eighteen minus two x का होल स्क्वायर, ये हो गया। तो ये मेरे पास आ चुका है d v by d x, इसको we dash x भी आप बोल सकते हैं। This is equation number.
two, ठीक है ना। इसे आप इक्वेशन नंबर टू भी बोल सकते हैं। मोर क्लियरली थोड़ा इसको और सिंप्लीफाई कर लो, यहाँ से कुछ मेरा फ़ायदा हो रहा है। अगर मैं 18 माइनस टू एक्स कॉमन ले लूँ तो ब्रैकेट में मेरे पास इधर से छोड़ेगा माइनस फोर एक्स, ये माइनस फोर एक्स छूट रहा है, और इधर से एक 18 minus two x, so actually ये 18 minus two x into eighteen minus six x बच जाएगा। ये हो गया भाई साहब हमारे पास, this is v dash x, v का डेरिवेटिव x मेरे पास यहाँ आके रुक गया, v dash x. Okay, yes, equation number two ले लें आप, इसे सेकेंड ले लें। अब आप जानते हैं कि हमको maxima या minima करने के लिए किसी वेरिएबल को उसके डेरिवेटिव को किससे कंपेयर करते हैं, जीरो से, क्योंकि डेरिवेटिव जीरो होने पर लोकल maxima या लोकल minima होने की कंडीशन हमको पता चलती है। यस और no? So I can say for critical point, critical point यानी कि जिस पर हमको आइदर maxima मिलेगा या minima मिलेगा, यानी कि वॉल्यूम की मैक्सिमम वैल्यू या वॉल्यूम की मिनिमम वैल्यू मिलेगी, we know that v dash x should equal to zero. तो मेरे पास v dash x के क्या इक्वेशंस आए हुए हैं, v dash x मेरे पास बना है 18 minus two x and 18 minus six x. So we can have 18 minus two x and 18 minus six x equal to zero. So there are two possibilities, either 18 minus two x equal to zero और 18 minus six x equal to zero. Clear बेटा? सो या तो मेरे पास 18 माइनस टू एक्स की वैल्यू जीरो हो जाएगी या मेरे पास 18 माइनस सिक्स एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। सो बाय मैं इसको वन बाई वन सॉल्व करता हूँ। If you taking 18 minus two x equal to zero, you can write minus two x equals to minus eighteen, minus minus get cancel out, x equal to 18 by 2, answer it is 9 centimeter. First case. Second case, uh, 18 minus 6 equals to 0 और करके 18 minus six x equal to 0, good, x equal to 3। अब देखिए बेटा, क्या मेरा x 9 हो सकता है? देखिए आपकी जो साइड बची थी, अगर आप 9 सेंटीमीटर का फ्लैप काट देंगे तो आपके पास जो लेंथ थी वो कितनी थी, 18 माइनस टू एक्स। तो 18 माइनस टू इंटू नाइन कर देंगे तो आपकी लेंथ जीरो हो जाएगी, मतलब डब्बे का डब्बा गोल हो जाएगा, डब्बा ही नहीं बनेगा। आपने पूरी की पूरी उसकी लेंथ ही उड़ा दी एक्स में। इतना बड़ा स्क्वायर काटा 9 सेंटीमीटर का इधर, 9 सेंटीमीटर का उधर, यानी 18 का आपने टोटल स्क्वायर ही काट दिया, तो आपने तो शीट ही काट दी। तो x equal to nine possible नहीं है। समझ गए कि नहीं समझे? So x equal to nine is not possible.
तो यहाँ पे x की वैल्यू नाइन पॉसिबल नहीं है। तो हमारे पास सेकंड केस क्या हो गया, x equal to three. अब हम x equal to three में देखते हैं कि क्या पॉसिबिलिटी बनती है। बिल्कुल बन रही है। अगर आप x equal to three की लेंथ काटते हैं तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, क्योंकि थ्री टू जा सिक्स, तो सिक्स सेंटीमीटर का आप फ्लैप काट सकते हैं। अब ये हमको चेक करना है कि इस पर मैक्सिमम मिलेगा या मिनिमम मिलेगा, क्योंकि क्वेश्चन ने क्या कहा है कि शो करिए कि what value, कह रहा what should be the side of the square should be cut off so the volume of the box, box is maximum. तो हमने साइड तो निकाल ली है, बट मैक्सिमम की कंडीशन हमने डेवलप नहीं करी है। तो आपके पास दो रास्ते हैं, आइदर डबल डेरिवेटिव टेस्ट पे जाइए या सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट पे जाइए। तो मैं सिंगल डेरिवेटिव यहाँ पे प्रेफर करता हूँ। x equal to three है अपने पास में, तो मैं थ्री के एक पहले का पॉइंट ले लेता हूँ x equal to to, और थ्री के एक बाद का पॉइंट ले लेता हूँ x equal to four, और मैं देखता हूँ कि एफ डैश एक्स का साइन मेरा कैसे चेंज होता है। अगर एफ डैश एक्स का slope positive to negative change होगा, मतलब ये जो पॉइंट होगा ये होगा पॉइंट ऑफ मैक्सिमम, और अगर निगेटिव टू पॉजिटिव चेंज होगा तो पॉइंट ऑफ minima. तो x equal to to पर मैं देखता हूँ कि v dash x की वैल्यू क्या आ रही है, पॉजिटिव की निगेटिव। तो दो पर वैल्यू निकालिए बेटा v dash x की, तो v dash x मेरा ये है, तो दो पर वैल्यू कितनी आएगी बेटा, ध्यान से देखो, 18 माइनस टू टू ज़ा फोर, एटीन माइनस फोर कितनी हो गई बेटा, 14, यानी कि पॉजिटिव, एंड 18 माइनस सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, यानी कितनी हो गई सिक्स, सॉरी हाँ ठीक सिक्स। तो ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, तो मतलब v dash x जो है वो पॉजिटिव आ रहा है। बोलो यस की नो बेटा। अब x equal to four पर मैं वैल्यू निकालना हूँ, वैल्यू निकालता हूँ बेटा v dash x की, तो v dash x, x equal to four पर, तो टू फोर जा एट, तो अठारह में से आठ गया तो दस बचेगा यहाँ, एंड सिक्स फोर जा twenty four, eighteen minus twenty four equal to minus six, मतलब बेटा फोर पर ये पॉजिटिव छोड़ रहा है पहला वाला और दूसरा वाला नेगेटिव छोड़ रहा है, छोड़ रहा है कि नहीं छोड़ रहा है? तो all total v dash x क्या हो रहा है बेटा, निगेटिव हो रहा है। क्लियर कि not clear? तो बेटा v dash x का साइन यानी कि फर्स्ट डेरिवेटिव का साइन प्लस से लेके माइनस चेंज हो रहा है, तो अगर कभी ऐसा होता है तो वो जो पॉइंट होता है जिस पॉइंट के अक्रॉस हम निकाल रहे होते हैं वो पॉइंट क्या होता है, पॉइंट ऑफ maxima बेटा, प्लस से माइनस हो रहा ना, बोलो पहाड़ चढ़ के उतर रहे हो तो बीच में तो चोटी पे पहुंचोगे ना।
हाँ, सो लिखना पड़ेगा since since across x equal to 3 the sign of sign यानी चिन्ह sign of v dash x changing from what positive to negative. V dash x का चेंज साइन क्या चेंज हो रहा? Positive to negative. So x equal to 3 is point of maxima. Clear हो गया? Clear? Okay. Therefore V x will have maximum value, maximum value at x equal to 3। मतलब x equal to 3 पर जो वॉल्यूम होगा आपका क्या होगा? मैक्सिमम होगा। क्लियर? तो x equal to 3 आप कट करिए लेंथ को, यहाँ पर आपका वॉल्यूम जो है आपको मैक्सिमम मिलेगा। एनी प्रॉब्लम बेटा? चलिए बच्चों, और हाँ ए, बेटा वैसे तो हो सकते हैं, मगर जो आपकी वर्ड प्रॉब्लम है उनमें आपको एक से ज़्यादा पॉइंट नहीं मिलेंगे, एक ही मिलेंगे, क्योंकि वो प्रैक्टिकल सिचुएशन होगी, ठीक है ना। और बाकी आपने नॉर्मल क्वेश्चन करे होंगे तो आपने कई सारे मैक्सिमम minima निकाले होंगे, है ना। हम्म। इसीलिए उनका नाम लोकल maxima minima पड़ता है। अब नॉर्मल सिचुएशन में आपके निकाल सकते हैं, क्योंकि ये देख लीजिए आपके पास ग्राफ यदि इस टाइप का है, आपके पास यदि इस टाइप का ग्राफ है बच्चों, ये देखिए ये जा रहा है ग्राफ। अब देखिए यहाँ पे भी maxima है, यहाँ पे भी maxima है, तो दो पॉइंट आपके एज अ लोकल maxima निकल जाएँगे, एक सी वन और एक सी टू, इसमें कोई दिक्कत नहीं है मुझे, ठीक है। मगर एब्सोल्यूट तो एक ही होगा, जिंदगी में एक ही बार बहुत अच्छा लगा था, समझ गए। ये भी पॉसिबल है कि दो बार सेम वैल्यू आए, हाँ, तब एब्सोल्यूट maxima की दोनों वैल्यू इक्वल हो जाएँगी, ये भी हो सकता है, ठीक है ना। ये भी बिल्कुल पॉसिबल है कि आपने जिंदगी में 50 एग्जाम दिए और दो एग्जाम में आपके 100 और 100 दोनों मार्क्स आ गए, तो आपके दो एब्सोल्यूट maxima बन जाएँगे। बट यदि एक बार आपके मार्क्स 99.5 और एक बार 100 आए तो आपके marks absolute maximum marks 100 ही बनेंगे, ठीक है ना। बट एब्सोल्यूट maxima के लिए मैंने आपको बता दिया था इंटरवल क्लोज होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ओपन इंटरवल में बात नहीं की जा सकती है कि कहाँ से शुरू और कहाँ से ख़त्म। माइनस इन्फिनिटी और प्लस इन्फिनिटी किसी को दिखते नहीं है, ठीक है।
हाँ क्लोज होनी चाहिए। तो एग्जाम्पल के क्वेश्चन है, उसमें आपको क्लोज इंटरवल जो होगा वहाँ पे आपको एब्सोल्यूट मैक्सिमम या एब्सोल्यूट मिनिमम निकालने की बात कर सकते हो। क्यों? क्योंकि उस समय वहाँ पे आपके पास एक दावेदार ये भी हो जाएगा ए और एक बी, क्योंकि इन पे भी चांस बनता है कि ये ये भी एब्सोल्यूट मैक्सिमम या मिनिमम प्रोड्यूस कर सकते हैं। क्लियर? तो उस समय सी वन सी टू पर चेक करते ही हैं, ए और बी पे भी चेक करते हैं। क्लियर? हम्म, इनको बोलते हैं end point of the function. Done.